नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study vines official पर। तो आज हम शुरुआत करेंगे पॉलिटी के सबसे इंपॉर्टेंट topic भारतीय संविधान से, जिसमें हम पढ़ेंगे भारतीय संविधान के विकास का इतिहास कि आखिर भारतीय संविधान बना कैसे, और संविधान सभा के बारे में पढ़ेंगे जिससे बहुत से प्रश्न एग्जाम में बनते हैं। और हम पूरे इस topic को एक कहानी की तरह पढ़ेंगे, आप भी इसमें इन्वॉल्व होइएगा और इसे आपको रटना नहीं है, बस एक कहानी की तरह समझना है और video को पूरा कॉन्सेंट्रेशन के साथ सुनना है। आप इस video को अगर पूरा एंड तक देख लेंगे तो आपका इस topic से क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए video को शुरू करते हैं। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं और भारतीय संविधान के विकास के इतिहास के बारे में पढ़ते हैं कि आखिर भारतीय संविधान बना कैसे। पर उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि आखिर संविधान कहते किसको हैं। तो संविधान किसी भी देश का कानूनी दस्तावेज है और किसी भी देश का संविधान उसकी राजनीतिक व्यवस्था का वह बुनियादी सांचा ढांचा निर्धारित करता है जिसके अंतर्गत उसकी जनता शासित होती है। मतलब कि जनता पर शासन करने के लिए एक कानूनी दस्तावेज होता है जिसे संविधान कहते हैं। तो किसी भी देश का शासन व्यवस्था को चलाने के लिए वहाँ का संविधान होता है। और संविधान दो तरह का होता है, लिखित और अलिखित। लिखित उदाहरण के तौर पर भारत का संविधान ये लिखित संविधान है, और अलिखित ब्रिटेन का संविधान हो गया, सऊदी अरब का संविधान हो गया, ये अलिखित संविधान है। ये भी पूछा गया एग्जाम में। तो हम भारतीय संविधान को तीन फेजेज में पढ़ेंगे। पहला सतारह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, दूसरा उन्नीस सौ पैंतीस भारत शासन अधिनियम, और तीसरा प्रमुखता जिससे हमारा संविधान बना है जिसके तहत उन्नीस सौ छियालीस का कैबिनेट मिशन। तो हम सतारह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट क्यों पढ़ेंगे मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि उस समय अंग्रेजों का शासन था, आपको पता ही होगा। पर संविधान कहते किसको हैं, जनता पर शासन करने के लिए जो कानून बनाया जाए। तो अंग्रेजों ने अपने भले के लिए, भले ही उन्होंने अपने भलाई के लिए कानून बनाया हो, पर वो भारत का ही पार्ट था। तो इसलिए इसकी शुरुआत, भारत के संविधान की शुरुआत सतारह सौ तिहत्तर से ही होती है। तो हम यहाँ से शुरुआत करेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे भी प्रश्न बनते हैं। तो हम पढ़ते हैं सतारह सौ तिहत्तर ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट। तो सतारह सौ सत्तावन की प्लासी की लड़ाई हुई और सतारह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध हुआ। आपको पता है इतिहास के बहुत ही महत्वपूर्ण युद्ध है। इसी के बाद अंग्रेजों ने पूरे बंगाल पर कब्जा कर लिया था सतारह सौ सत्तावन की प्लासी की लड़ाई के बाद और सतारह सौ चौंसठ के बक्सर के युद्ध के बाद। तो अंग्रेजों द्वारा जीत लिए जाने के बाद बंगाल पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन हो गया और इसकी शासन, इसी शासन को अपने अनुकूल बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने समय समय पर कई एक्ट पारित किए, जिसके तहत सतारह सौ तिहत्तर का ये रेगुलेटिंग एक्ट पारित हुआ और उसमें भारतीय संविधान के विकास के लिए सीढ़ियाँ बनी। तो ये भारतीय संविधान के क्या का शुरुआत यहीं से हुई, रेगुलेटिंग एक्ट से। तो रेगुलेटिंग एक्ट था क्या? तो रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ही आपको बता दूं कि सतारह सौ चौहत्तर ईस्वी में कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। तो भारत में सबसे पहले कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। और ये बहुत बार पूछा गया है कि पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो पहले मुख्य न्यायाधीश थे एलिजा इम्पे। कौन थे? एलिजा इम्पे। ये पूछा गया है, महत्वपूर्ण है।
उसके बाद हम देखते हैं 1935 का भारत शासन अधिनियम बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो आज आप संविधान देख रहे हैं हमारा, उस संविधान में 60% हिस्सा 1935 के भारत शासन अधिनियम से ही लिए गए हैं। कुछ भाग तो हूबहू लिए गए हैं और कुछ में थोड़ा सा बदलाव किया गया है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है और इससे बहुत से प्रश्न बनते हैं। तो भारतीय संविधान का बहुत सा भाग मैंने जैसे आपसे बताया ना कि इसी अधिनियम से लिया गया है। क्वेश्चन बनता है कि भारत का जो संविधान बना है उसका मुख्यतः पार्ट किससे लिया गया है, तो याद रखिएगा 1935 के भारत शासन अधिनियम से, ये अंग्रेज लेकर आए थे। और इसी अधिनियम द्वारा म्यांमार को भारत से अलग कर दिया गया। कि जो म्यांमार भारत से अलग कर दिया गया, पहले भारत का हिस्सा हुआ था म्यांमार, जिसे बर्मा कहते थे, उसे 1935 का भारत शासन अधिनियम द्वारा ही भारत से अलग किया गया। और इसी के अंतर्गत भारत में रिजर्व बैंक की स्थापना की गई, जिसे भारतीय रिजर्व बैंक कहते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 में भारत में आरबीआई की स्थापना हुई थी। तो ये किसके तहत हुई थी? तो 1935 का भारत शासन अधिनियम के तहत। तो उसके बाद हम देखते हैं 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन का गठन। तो इसी कैबिनेट मिशन के गठन के तहत जो आप हमारा आप संविधान देख रहे हैं, आधुनिक संविधान, इसी मिशन कैबिनेट मिशन के अंतर्गत ही बना है। तो जुलाई 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन के तहत भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया गया। तो संविधान सभा का गठन किया गया कि ताकि जो भारत का संविधान है बनाया जाए। तो संविधान सभा के सदस्यों की संख्या बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखिएगा तीन सौ नवासी। कुल कितने सदस्य थे संविधान सभा में? तो तीन सौ नवासी सदस्य थे। तो उसमें से दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि थे। तो ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि कैसे, मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि जो हमारा पूरा भारत था, पूरे भारत पर अंग्रेजों का अधिकार नहीं था। लगभग साठ प्रतिशत जो हिस्सा था उस पर पूरा डायरेक्ट अंग्रेजों का अधिकार था, और जो लगभग चालीस प्रतिशत हिस्सा है उसमें राजा रजवाड़ों जो देशी रियासतें हैं उनका अधिकार था। कहीं पर फ्रांस का अधिकार था, कहीं पर पुर्तगाल का अधिकार था। मतलब साठ परसेंट तो डायरेक्ट अंग्रेजों के अधीन था, तो उसे हम ब्रिटिश प्रांत कहते हैं। और बाकी जो देसी रियासतें हैं इस पर राजा रजवाड़ों का अधिकार था, जैसे राजस्थान हो गया, कुछ हिस्सा मध्य प्रदेश का हो गया, वहाँ पर रा, राजा रजवाड़ों का अधिकार था, इसीलिए उसे हम देशी रियासत कहते हैं। ठीक है, तो जब हमारा संविधान बना तो दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि आए, जहाँ पर मतलब ब्रिटिश सरकार का डायरेक्ट अधिकार था, वहाँ से दो सौ बानवे मेंबर चुने गए। और तिरानवे देसी रियासतों के प्रतिनिधि आए, मतलब जो राजा थे वो तिरानवे देशी रियासतों के प्रतिनिधि मेंबर बन के आए, और चार चीफ कमिश्नर। तो ये संख्या पूछी जाती है ज़्यादातर कि ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि कितने थे, तो याद रखिएगा दो सौ बानवे, और तिरानवे थे देसी रियासतों के, और कुल कितने थे तो तीन सौ नवासी थे। तो उसके बाद अब हम आगे देखते हैं संविधान सभा की कार्यवाही कि आखिर हमारा संविधान बना कैसे। तो उसमें मुख्यतः आपको तीन डेट याद रखनी है। एक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, उसके दो दिन आप जोड़ देंगे तो ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, उसमें दो दिन आप जोड़ देंगे तो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। ना जाने कितनी बार एग्जाम में ये डेट पूछी गई है। तीनों डेट बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको रटना नहीं है, बस आपको मैं याद करा दूंगा, देखिए कैसे। तो शुरुआत आप देखते हैं नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई, हमारा संविधान कैसे बनेगा, उसकी रूपरेखा क्या होगी, सब कुछ पहली बैठक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी के दिन हुई। तो ये बहुत ही ऐतिहासिक दिन है। पर इस बैठक का मुस्लिम लीग ने बहिष्कार किया। तो पूछा गया है कि संविधान सभा का बहिष्कार किसने किया था, तो मुस्लिम लीग ने। मुस्लिम लीग ने बहिष्कार क्यों किया?
क्योंकि मुस्लिम लीग ने अलग अलग देश की मांग कर रहे थे, वो पाकिस्तान की मांग कर रहे थे, इसलिए उन्होंने संविधान सभा का बहिष्कार कर दिया। तो जब ये संविधान सभा की बैठक हुई तो उसमें एक अध्यक्ष भी चुनना था, क्योंकि एक अध्यक्ष तो जरूरी है। पर जब बहिष्कार हो गया तो सभा ने सोचा कि पहले एक अस्थायी अध्यक्ष चुन लेते हैं, उसके बाद हम स्थायी अध्यक्ष चुन लेंगे। तो सभा ने निर्णय लिया, संविधान सभा ने, कि हम एक अस्थायी सदस्य चुनेंगे। तो सभा का जो सबसे बुजुर्ग सदस्य था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ये सबसे सीनियर थे, इन्हें अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया कि जब तक स्थायी अध्यक्ष नहीं हो जाता आप अस्थायी अध्यक्ष रहेंगे। पर उसके दो दिन बाद जब सब संविधान सभा की बैठक हुई तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया। बहुत ही महत्वपूर्ण है दोनों, याद रखिएगा। जब आपसे पूछा जाए कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन थे तो याद रखिएगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। पर जब पूछा जाए कि स्थायी अध्यक्ष कौन थे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो उसके दो दिन बाद नौ हो गई, फिर ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस हो गई। अब देखते हैं तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। तो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को जवाहरलाल नेहरू ने सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव, जिसे हमारे भारतीय संविधान की प्रस्तावना कहते हैं, उसे पेश किया और इसी के साथ संविधान बनने की कार्रवाई शुरू हुई। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव कब पेश किया, तो इसे तेरह दिसंबर को, जब अध्यक्ष बन गए तो उसके बाद ही आगे कार्रवाई शुरू होगी संविधान सभा की। उसके दो दिन बाद तेरह दिसंबर को उन्होंने उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया, पेश किया संविधान सभा के। तो उसके बाद हम कुछ प्रमुख समितियों के अध्यक्ष देख लेते हैं। ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं और एक नंबर का आपको कुछ नहीं करना, बस इसको देखिए कैसे याद करते हैं। सबसे पहले संचालन समिति, तो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वही संचालन समिति के अध्यक्ष थे। उसके बाद प्रारूप समिति यानी कि ड्राफ्टिंग समिति कि संविधान की रूपरेखा क्या होगी, कैसे बनाना है, तो उसके अध्यक्ष सभी को पता ही होना चाहिए, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। तीसरा याद रखना है आपको प्रांतीय संविधान समिति। प्रांतीय मतलब कि जैसे आपको पता है भारत आज हम राज्य कहते हैं ना, उस समय प्रांतों में बटा हुआ था। तो इस सभी प्रांतों को एकजुट किसने किया, भारत को एकजुट किसने किया? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। इससे आप याद रख सकते हैं कि प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। उसके बाद देखते हैं संघीय संविधान समिति, संघ मतलब कि केंद्र, तो हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे। और राष्ट्रीय ध्वज संबंधी समिति जो बनी थी उसके अध्यक्ष कौन थे, तो ये भी एसएससी में पूछा गया था कि राष्ट्रीय ध्वज संबंधी समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आपको ये पांचों याद होना चाहिए और बहुत ही महत्वपूर्ण है, या आपको याद भी हो गए होंगे क्योंकि ज़्यादा इसमें कुछ डिफिकल्ट नहीं है। उसके बाद हम देखते हैं कि आपको पता है कि मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का बहिष्कार कर दिया क्योंकि वो अलग देश की मांग कर रहे थे। तो आखिर दिन आ ही गया कि तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को यह घोषणा कर दी गई कि भारत का बंटवारा होगा। भारत का बंटवारे की घोषणा कब की गई? तो तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो भारत जो है अपना आज़ादी दिवस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मनाता है, पर पाकिस्तान अपना आज़ादी दिवस चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मनाता है। तो जब देश का विभाजन हो गया तो उसके बाद जो संविधान सभा बैठी थी उसका पुनर्गठन हुआ। तो इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा का पुनर्गठन किया गया। पुनर्गठन क्यों किया गया? क्योंकि जो पहले संविधान सभा बैठी थी उसमें तो जो पाकिस्तान के सदस्य थे वो भी तो इंक्लूड थे ना। जो पाकिस्तान की जो देशी रियासतें थी, जो वहाँ के राजा थे और जो वहाँ के प्रांतों के, ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि थे वो भी सम्मिलित थे। लेकिन जब पाकिस्तान एक अलग देश बन गया, इधर बांग्लादेश जो आज हम पहले पूर्वी पाकिस्तान वो भी बन गया, तो जो उसके राजा रजवाड़े थे वो हमारे संविधान में क्यों भाग लेंगे। तो इसीलिए अब क्या हुआ, सदस्यों की संख्या कम हो गई। पहले कितने थे तो याद रखना, पहले थी तीन सौ नवासी, थ्री एटी नाइन, अब कितनी हो गई तो दो सौ निन्यानवे। जब आपसे प्रश्न बनेगा तो ऐसा पूछा जाता है कि संविधान सभा की जब पहली बैठक हुई तो उसमें कुल सदस्य कितने थे, तो याद रखिएगा तीन सौ नवासी। तो जब पूछा जाएगा कि जब भारत का विभाजन हो गया तो जब संविधान सभा का पुनर्गठन के बाद कितने सदस्यों की संख्या हो गई तो दो सौ निन्यानवे। इसमें कंफ्यूज ना होइएगा क्योंकि कम हो जाएंगी ना, या बस ये पहले तीन सौ नवासी थी उसके बाद कम होकर दो सौ निन्यानवे हो गई। तो जब दो सौ निन्यानवे होगी तो प्रांतीय सदस्यों में भी कमी आएगी, तो दो सौ उनतीस ब्रिटिश प्रांतीय सदस्य थे, और राजे रजवाड़ों में भी कमी आएगी। तो पहले जो सत्तर, अभी कितने हो गए सत्तर, और पहले कितने थे तो पहले मैं आपको बताऊं तो पहले थे नाइन्टी थ्री, और अब कमी हो गए कितने हो गए सत्तर। और पहले ये प्रांतीय सदस्य कितने थे तो प्रांतीय सदस्य दो सौ बानवे, और अब कम हो गए कितने हो गए दो सौ उनतीस। ये तो ऐसी है देखो नाइन टू, ये जो दो है इधर उठा के इधर रख दिया इन्होंने, बस दो सौ उनतीस हो गए। इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं। जब दो सौ उनतीस ये हो गए तो बचे दो सौ निन्यानवे कितने, तो सत्तर देसी रियासतों के सदस्य हो गए, ठीक है ना, ये भी आपको याद रखने हैं। तो उसके बाद हम देखते हैं कि ये जब सभा का पुनर्गठन हुआ तो उसके बाद संविधान बनने की कार्रवाई तेज हो गई। तो दुनिया भर के संविधान को बारीकी से परखने के बाद बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान का मसौदा तैयार किया। तो उन्होंने मतलब दुनिया भर के जितने भी संविधान हैं उनको बारीकी से परखा और उसमें से अच्छे अच्छे विचारों को उठाया, अच्छे अच्छे कानून को उठाया। तो जो संविधान के स्रोत हैं इससे भी प्रश्न बनते हैं। तो मैं इसका जो सेकंड पार्ट है वो संविधान के स्रोत कि मतलब कहाँ से क्या उठाया गया वो भी आपको बताऊँगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, बस मैं नेक्स्ट वीडियो वही अपलोड करूँगा, इसलिए आप अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दुनिया भर के कानूनों को, संविधान को बारीकी से परखने के बाद बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान का मसौदा तैयार किया और आखिर वो दिन आ गया कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया और इसे संविधान सभा द्वारा पारित कर दिया गया। तो उस समय कुल कितने मेंबर थे तो याद रखिएगा जब सभा का पुनर्गठन हुआ तो दो सौ टू नाइन्टी नाइन मेंबर थे ना, तो उनके हस्ताक्षर हुए और उसके बाद ये जो है संविधान बनकर तैयार हो गया। इसीलिए छब्बीस नवंबर को संविधान बनकर तैयार होता है, इसीलिए छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। ये भी याद रखिएगा महत्वपूर्ण है। पर छब्बीस नवंबर को संविधान बन तो गया, पर इसे लागू कब किया गया तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया। इसके पीछे भी कारण है कि संविधान बना छब्बीस नवंबर को, पर लागू छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को क्यों किया गया। इसके पीछे एक ऐतिहासिक दिन का कारण है कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को कांग्रेस ने प्रथम स्वतंत्रता दिवस मनाया था। उसमें भले ही हम गुलाम थे, पर कांग्रेस ने क्या किया था, आपको मैंने कांग्रेस अधिवेशन में बनाया बताया हुआ ना, कांग्रेस अधिवेशन की अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो माई बटन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, उसे देख लेना। मैंने उसमें जितने भी कांग्रेस अधिवेशन हुए सबके बारे में बताया है। तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को रावी नदी के तट पर जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय झंडा लहरा दिया और कहा कि आज से हम आज़ाद हैं। भले ही उस समय गुलाम थे, लेकिन उन्होंने आज़ादी दिवस उसी दिन से मनाया और उसके बाद हर छब्बीस जनवरी को कांग्रेस आज़ादी दिवस मनाती थी। इसीलिए भारत भले पंद्रह अगस्त को आज़ाद हो गया, लेकिन उन्होंने छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारतीय संविधान लागू करके इस दिन गणतंत्र दे, देश बन गया और गणतंत्र दिवस मनाया। इसलिए ये ऐतिहासिक दिन है छब्बीस जनवरी का। तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारतीय संविधान लागू कर दिया गया और भारत एक गणतंत्र देश बन गया, ठीक है ना।
उसके बाद हम देखते हैं संविधान से कुछ रिलेटेड फैक्ट देख लेते हैं जो कि हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो संविधान निर्माण की प्रक्रिया में कुल कितने दिन लगे थे? तो दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे थे। कितने दिन? दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन। और जो संविधान के प्रारूप पर कुल कितने दिन बहस हुई थी? जो संविधान सभा बैठी थी, ऐसा नहीं कि ऐसे संविधान बन गया, उसमें बहस हुई थी। तो जैसे आप देखते हैं ना संसद में बहस होती है किसी कानून बनने पर, तो कुल 114 दिन की बहस हुई थी संविधान बनने के लिए। और संविधान के निर्माण पर कुल खर्च कितना आया था? तो एग्जैक्ट बताऊं तो आपको तिरसठ लाख छियानवे हज़ार सात सौ उनतीस रुपये, लगभग लगभग आप जान लीजिए कि चौंसठ लाख रुपए का खर्च आया था हमारे संविधान को बनाने में। और जब संविधान बना था तो इसमें कुल कितने बाईस भाग तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियाँ थी। पर वर्तमान समय में आठ में आप बस चार ऐड कर दीजिए, बारह अनुसूचियाँ, तो भाग उतने ही हैं बाईस भाग, और अनुच्छेद भी तीन सौ पचानवे हैं और अनुसूचियाँ कितनी हो चुकी हैं बारह। हालांकि तीन सौ पचानवे अनुच्छेद में ए बी ऐसे तीन सौ पचानवे ए तीन सौ पचानवे बी कर करके लगभग चार सौ पचास अनुच्छेद हो चुके हैं, पर मूल रूप से तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, उसके आगे ऐड हुए हैं ऐसे तीन सौ पचानवे ए तीन सौ पचानवे बी, पर जो संख्या तीन सौ पचानवे की है। अब आप देखें तो लगभग चार सौ पचास अनुच्छेद हो चुके हैं, पर मूल रूप से कितने हैं तो तीन सौ पचानवे अनुच्छेद ही हैं। पर अनुसूचियाँ जरूर बढ़ी हैं चार, पहले आठ अनुसूचियाँ थी, अब बारह अनुसूची हैं। तो उसके बाद हम देखते हैं कि संविधान सभा द्वारा कुछ अन्य कार्य किए गए थे, ये भी महत्वपूर्ण है हमारे एग्जाम के लिए। तो संविधान सभा ने बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। तो तिरंगा, हमारा भारत का तिरंगा, इसे बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज ने को अपनाया गया था संविधान सभा के द्वारा। ये डेट याद रखना, कब? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। और चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रगान को अपनाया गया। कब जनगणमन कब अपनाया गया? तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। जो हमारा क्या कहते हैं संविधान छब्बीस जनवरी को लागू किया गया ना, उसे दो दिन पहले ही राष्ट्रगान अपना लिया गया। और दो दिन बाद जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ तो राष्ट्रगीत उस दिन अपनाया गया था, याद रखिएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रगीत अपनाया गया था। तीन चीज़ें फिर देख लीजिएगा, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज अपनाया गया। जब किसी देश का संविधान है तो एक झंडा भी तो होना चाहिए ना, तो हमारा तिरंगा बाईस जुलाई को अपनाया गया, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। और चौबीस जनवरी दो दिन पहले राष्ट्रगान अपना लिया गया। और छब्बीस जनवरी को एग्जैक्ट उसी दिन जिस दिन संविधान लागू हुआ राष्ट्रगीत अपना लिया गया, वंदे मातरम। तो उसके बाद हम देखते हैं स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल। ये वीडियो का आखिरी पार्ट होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। डायरेक्ट एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय का मंत्रिमंडल कौन कौन था, मतलब कौन कौन से मंत्री थे। तो हमारे पहले प्रधानमंत्री कौन थे, सबको पता ही होगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू। पहले गृह मंत्री कौन थे, तो लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल हमारे पहले गृह मंत्री थे। और शिक्षा मंत्री कौन थे, तो उस समय हमारे शिक्षा मंत्री बहुत ही काबिल व्यक्ति मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी थे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हमारे शिक्षा मंत्री कौन थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और पहले रेलवे मंत्री, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, doctor John Mathai, doctor John Mathai हमारे पहले रेलवे मंत्री थे। और श्रम मंत्री तो जगजीवन राम। रक्षा मंत्री कौन थे, तो बलदेव सिंह। ये बलदेव सिंह एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है कि हमारे पहले रक्षा मंत्री कौन थे। तो इसको आप याद करने के लिए मैं अगर आपको ट्रिक बता दूं, वैसे याद होना चाहिए, पर ट्रिक के लिए अगर आप देखें तो रक्षा मंत्री, देखिए रक्षा करना है तो बलवान व्यक्ति होना चाहिए जिसके अंदर भुजाओं में बल हो, इसलिए आप बलदेव याद रखना कि बलदेव होगा, अगर वो बलवान होगा तभी तो हमारे देश की रक्षा कर पाएगा, क्योंकि एसएससी में पूछा गया, इसलिए मैं आपको इसकी ट्रिक बता रहा हूँ। ये इंपॉर्टेंट है कि हमारे पहले रक्षा मंत्री कौन थे, तो बलदेव सिंह थे। और पहले स्वास्थ्य मंत्री तो राजकुमारी अमृत कौर, ये हमारी पहले स्वास्थ्य मंत्री थे। और हमारे उस समय के वित्त मंत्री कौन थे, तो आर के शनमुगम शेट्टी। बैंकिंग एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता है कि हमारे पहले फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे, तो याद रखिएगा आर के शनमुगम शेट्टी। तो आज की ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। आशा करता हूँ आपने कुछ नया सीखा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। धन्यवाद।